दोषियों की फांसी फिलहाल टल गई है। पहले 22 जनवरी को होनी थी, अब 1 फरवरी की डेट आई है और इस पर काफ़ी राजनीति भी हो रही है, तो उसको लेकर बात करने के लिए हमारे साथ nirbhaya ki maa aasha devi जी हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी, जिस तरीके का बयान इंद्रा जय सिंह ने दिया है उसको आप किस तरीके से देख रही हैं, और ऐसे टाइम पर जब फांसी का हो चुका है, आ चुका है, और ऐसे में ऐसा बयान देखना, इसको किस तरीके से देखती हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूंगी कि वो सात साल बाद मेरे बच्ची के क्राइम, जो क्राइम है उसके साथ उन्होंने मजाक किया है, मेरे साथ मजाक किया है। लेकिन मैं ये पूछना चाहती हूँ कि होती कौन है वो मेरे से सवाल करने, मेरे से उम्मीद करने वाली कि नहीं मैं माफ कर दूंगी। तो कहीं ना कहीं उनका इसके पीछे मंशा है, क्योंकि वो मानव अधिकार के नाम पे वो एक बिजनेस चलाती हैं, मोटी फंडिंग कराती हैं और अपना धंधा चलाती हैं। आज उन्होंने साबित कर दिया। हम उम्मीद करते हैं कि हमारा माहौल सुरक्षित हो, हमारी बेटियां सुरक्षित हो, लेकिन इंदिरा सिंह जैसे लोग इस समाज में जब तक रहेंगे तब तक हमारी बच्चियां सुरक्षित नहीं हो सकती, क्योंकि वो कानून का चोला ओढ़ी हुई है कि मैं वकील हूं, मैं समाज सेविका हूं, और वो मुजरिमों का सपोर्ट करती हैं, तो उनके वो रिश्तेदार हो सकते हैं, वो उनके भाई बेटे हो सकते हैं, हमारा वो कोई नहीं लगते। इंदिरा सिंह हमारी कोई नहीं लगती। मुझे उनकी सजेशन की जरूरत नहीं है। मैं अपने आप में इतना सक्षम हूँ कि मेरी बेटी के लिए मैं लड़ सकती हूँ और इंसाफ ले सकती हूँ। लेकिन मैं उनका, उनको इतना जरूर सजेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर उनका धंधा नहीं चलता, उनकी रोजी रोटी नहीं चलती, तो वो दो चार मज-, मुजरिमों का घर पकड़ ले और अपना रोटी रोटी चलाएं। मुझे उनकी सजेशन की जरूरत नहीं है।
तो आपको ये लगता है कि जो भी, अ, उन्होंने अभी ये बयान दिया है, एक पब्लिसिटी के लिए दिया है, इन सात सालों में क्या कभी उन्होंने आपको किसी चीज़ के लिए सपोर्ट किया, कभी आपसे हालचाल पूछा केस को लेकर?
कभी नहीं पूछा। मैं सुप्रीम कोर्ट में कई बार उनको मिली, मैं उम्र में बड़ी है, मैंने उनको हाथ जोड़ के नमस्ते करती थी, लेकिन कभी नहीं उन्होंने पूछा कि हाँ केस में क्या हो रहा है, कैसे हो, कभी नहीं पूछा। सात साल बाद उन्होंने अगर पूछा तो मैं मुजरिमों के लिए याद किया, मुजरिमों के लिए कि मैं माफ कर दूं। अरे उनको शर्म नहीं आई कि उस माँ से वो माफी की उम्मीद करती हैं कि जिसके बेटी उसके आंखों के सामने तड़पती हुई चली गई इन चार मुजरिमों को जैसे, तो कहीं ना कहीं इसके पीछे उनकी मंशा है, या किसी से मोटी रकम ली है, या उनको पब्लिसिटी चाहिए थी, क्योंकि उनकी उम्र हो गई है, कोई पूछता नहीं है, इसलिए उन्होंने सोचा कि चलो थोड़ी निर्भया के नाम पे पब्लिसिटी हो जाए, दुनिया उनको जान जाए।
पहले 22 जनवरी था, अब 1 फरवरी हो गया है, तो आपको क्या लग रहा है कि, कि जिस तरीके से डेट बढ़ती जा रही है, तो क्या आप कहीं ना कहीं आपका विश्वास डगमगा रहा है?
नहीं, मुझे मेरा विश्वास कभी नहीं डगमगाया, मैं कभी नहीं हारी, लेकिन इतना जरूर कहूंगी कि एक कानून के लो फूल्स हैं, जो कानून बनाए गए हैं, जो कानून चल रहा है उसमें बहुत खामियां हैं। इसके वजह से वो कान, जो कानून है मुजरिमों को सपोर्ट करता है, सरकार उनको सपोर्ट करती है, क्योंकि उनका अधिकार सर्वोपर है, उनको सारे अधिकार का हक है कि नहीं उनको मिले, लेकिन इस बीच उनका अधिकार देखते देखते कोर्ट और सिस्टम मान विक्टिम का अधिकार भूल जाता है कि नहीं, अगर जो बच्ची इस दुनिया में नहीं है तो उसका भी अधिकार है, उसका परिवार संघर्ष कर रहा है तो उसको भी समय से इंसाफ मिलना चाहिए। तो ये हमारी कानून की कमियां हैं। तो मैं यही चाहूंगी कि जो उनको डेट मिली है उस पर उनको जल्द से जल्द फांसी।
डेथ वारंट आने के बाद सात साल बाद जिस तरीके से लोग सामने आ रहे हैं, राजनीति हो रही है, उसको किस तरीके से देख रहे हैं? सात साल तक सब शांत है, जैसी फांसी का आता है कि चारों दोषियों को फांसी हो जाएगी तभी राजनीति शुरू हो जाती है।
क्योंकि जब घटना हुई तब कोई सामने नहीं आया। आज सबके अपने अपने अधिकार दिख रहे हैं, सबके अपनी अपनी पब्लिसिटी दिख रही है। तो मैं बिल्कुल यही कहना चाहूंगी, साफ तौर पर कहना चाहूंगी कि खासकर एक बच्ची की मौत हुई है, उसको इंसाफ मिले, इसके लिए लोग हमारा सपोर्ट करें, ना कि पब्लिसिटी करें।
ये जो आम आदमी पार्टी और बीजेपी इन सबकी पॉलिटिक्स हो रही है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। मैं यही कहना चाहूंगी कि मेरे बेटी के साथ क्राइम हुआ है, उसकी मौत हुई है, उसको इंसाफ मिले।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कैमरा पर्सन रागिब खान के साथ मैं फराह खान, R9TV Delhi.